हेलो एक्रीवन वेलकम टू एक्जाम टेज़े सो आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं इंटरनेशन रिलेशन एडिया इस अगर आप जैनियू से में करते हैं तो क्या-क्या करियर ऑपॉर्चुनिटी यह क्योंकि बहुत सारे ऐसे इस विडियो में जिनका बारे में डिटेल में डिस्कुस करेंगे सो जितने भी ऐसे कंडिडेट हैं जो आप लोग 2024 में आप लोग प्लान कर रहे हैं फॉर एक्जाम्पल की में इंटरनेशन रिलेशन एंड इरिया इस्टेडिज में एड्मिशन लेने का तो इस चीज़ को आपको ध्यान से देखन और इसके ऐसा नहीं है कि जो करियर ऑपरचुनिटी हम लोग यहां पर डिसकुस कर रहे हैं उसको कैसे और किया जाए क्योंकि एक तो यह चीज़ हो जाती है जो हम लोग डिसकुस करेंगे सबसे पहला जो हो जाता है कि आप एममी करने के बाद जो है फिर आप यूजिसी न यारेफ कर सकते हैं और इसके बाद फिर आप एकेडमिया के रूप में आप कॉलेज या फिर युनिवर्शिटी आप ज्वाइन कर सकते हैं लेकिन यहाँ पर एक चीज जो आपको ध्यार में देनी है कि अगर जब आप आयार से करते हैं तो आयार एक इस पर स्लाइज पोर्स ह तो मच बेटर होता है कि आप इसमें युजरी करें आप अफ्टर में भी करने के बाद आप यूगी सी ट्रैक करके आप आप एसिस्टेंट प्रोफेसर के लिए एलीजिबल हो जाते हैं लेकिन जब आप प्येजडी करते हैं जब आप इस्पेसलाइज जयातें तो आप एक और भी जा सकते हैं फर एक्जामपल प्रिंस्टेन है उनिवर्शिटी अप सिंगापूर इसका जो इंटरेशन डिलेशन का जो पूरा सेंटर है बहुत इंटरेशनल रिलाउंड सेंटर हैं सो एकेडमिक्स में आपको कहीं पे भी कोई भी दिक्कत नहीं आएगी अब बहुत स सारे अब देखेगा कि बहुत सारे प्राइविट उनिवर्शिटी जो उन्होंने इस्पेसलाइज आयार का सेंटर स्टार्ट किया है जैसे हम जेन्यू की बारे में बात करते हैं जो नहीं कहीं कि इस्पेसलाइज सेंटर एक पुरा स्कूल ही है इस्कूल ऑफ इंटरनेशन तो उसी तरीके से सारे प्राइविट और नेशनल उनिवर्शिटी सेंटर उनिवर्शिटी जो है देरे-देरे सारा आप वो लो है इस्टार्ट कर रहे हैं जो दूसरा एक बहुत बड़ी अपॉर्चिनिटी जो प्रवाइड करती वो है इंटरनेशन और नेशन में इस्प बात करें जैनु की बात करें जिन्होंने आई आर या पियासम से उन्होंने मास्टर्स किया है तो जर्श्ट आफ्टर मास्टर्स भी आप लोग नाइटेड नेशन के पूर जो और जो और अप्लाइड कर सकते हैं जॉब के लिए और अच्छी बात यह है कि इंटिनेशनल में सबसे ज़्यादा जो पैसा है जो आपको युनाइटेड नेशन ही पेगर दिए अगर आप इंडिया के कंपैरिजन में भी बात किजेगा तो इंडिया भी किसी भी संस्ता में आप जॉइन गर लिजे आफ्टर में तो एट लिस्ट त्री टू फोर टाइम्स आपको उन इनके में और मैंशन देखते हैं फिर इसके बाद जो है इनके फॉर एप्ट बैंक हो जाता है तो वर्ल्ड बैंक अपने है यूएंड़ी पी है यूएंटेफ है जो गया वालिंटियर्स हो गया तो बहुत जादा संस्ता है और इनका हमिशा वेकैंसी निकला ही रहता है कैस आपनोंबर उंपर्टैंट हो जाता है साथ में नेट्वwest कि जब आपके पास जेंसन सवाल नहीं पूछा किशा चाने क्या किया नहीं जब बड़े संस्ता में देखते हैं जब बड़े संसना सिब्याइन करते हैं लिए जब करते हैं देखिए कह टो प्र तो इंटरेनेशनल औरगनाइशन में जैसे माली जी हम लोग ने तो इनाइटी नेसन्स की बाग की लिकिन उसके अलावा भी बहुत सारे ऑगनाइशन्स अफर ग्राप सार्क है ठीक है आप जो है आप के अलावा जितने आपके मल्टी कल्चरल है मल्ट इंटर गॉर्मेंटल जो इंसिट्यूशन से आप वहां पर भी जॉइन कर सकते हैं तो बहुत सारे आपके जो जैसे अगर आप यूएस एड के बात करते तो वह लोग क्या करते कि इंडियन को इंप्वाई देते हैं इंडियन इस्ट्वेंट्स को हायर करते हैं जो इंटंसिफ प्रोग्राम भी या फिर आप फुल टाइम वहां पर हायर किया जाता है जो यूएस एड का इंडिया में प्रोग्राम है उसको कंटूल किया जाए उसको मोनिटर किया जाए तो यहां पर आपका जो है एक गोल्डन ऑपोर्चुनिटी यह क्रेट करता है और जैसे मैंने तो यहां पर एक इंडेक्स है या फिर आप जो है अगर पॉपलिशन इंडेक्स प्रेस इंडेक्स तो इस तरीके की बहुत सारी अब संस्ता ही स्टार्ट हो गई है जहां पर इंटेनेशनल रिलेशन से जो इस्टुएंट होते उनको अपॉर्चुनिटी प्रोवाइट की जाती है पिर आ ज जहां पर आपका राइशिना हिल्स होते हैं तो वह आपके नेशनल हो गए लेकिन वहीं अगर हम इंटरनेशनल की बात करते हैं तो आप देखिए का अभी सेकुरिटी को लेकर सेकुरिटी डायलोग बहुत ज्यादे इंपॉर्टेंट हो गया और यह सारी चीजें आप जब किया है क्योंकि जितने चार साथ में इस्ट्वेंट थे उन्होंने मरें को बोला तक एक लिश्ट बना दीए जहां पर हम लोग अप्लाइगर सकते हैं तो वह लिश्ट हम लोग ने क्रियेट किया और वह सारे इस्ट्वेंट को सेयर किया फिर आगे क्या-क्या प्रोसेस होत बात करते हैं तो आर आई एस रिसर्च और इन्फरमेशन सिस्टम यह आपका मिनिश्ट्री और अफेर्स के द्वारा उसी का संस्था है और जब आप नैश्टनल थिंग टैंक की बात करते हैं तो फॉर एक्जामपल अविवेका नंदा फाउंडेशन जो बहुत सारे आई- करियार को क्योंकि इन्होंने वह ट्रेनिंग लेके आई हैं पीछे से वह वह डिपलोमेशी वाला ट्रेनिंग लेके आये हैं और यहां पर जैसे एक हम लोगोंने यूप्यस्टी का नहीं डाए क्योंकि यूप्यस्टी तो एक आप बोल सकते हैं कि वह known to all है तो करियर अप प्रिंट है और इसके साथ डिजिटल मेडिया बहुत सारे आप देखिएगा जो इंटरनेशनल लेवल पर मैगजिनस इस्टार्ट होएं रिजिटल मैगजिनस इस्टार्ट होएं जो पूरा काम आपका इसी पे provide करता है जो आपके पूरे national and international events को cover up करता है और इसमें जैसे मैंने media में वो नहीं लिखा है जो बहुत सारे अभी तक channels start हो गए है new channel अब लोगों ने dedicated एक channel start कर दिया है जो सिर्फ और सिर्फ international news को cover करता है analysis को cover up करता है तो यह एक बहुत बड़ी opportunity आपके लिए provide किया जाता है बोथ international and national media में क्योंकि international relation diplomacy you know realism है liberalism है marxism है यह तो theoretical aspect हो जाता है लेकिन अब सब का mixture हो चुका है तो इस चीज में क्योंकि अभी आप recently देखिएगा जैसे एंकर जी से सवाल यह पूछा गया था कि एक तरफ जो आप जो है रश्या से ओयल गाई कर रहे हैं और दूसरा जो है युक्रेयन से आप जो है विजिट कर रहे हैं तो उसको किस तरह के साफ हैंडल कीजेगा तो यह सारा diplomacy में अब important हो गया आप इस पे भी देखिए क दो पेजे international affairs को cover up करेगा लेकि जब हम डिजिस्टल मीडिया में जाते हैं तो वहाँ पर कोई limitation नहीं है multiple articles वहां को originate हो रहे हैं और यह golden opportunity provide करता है कि आप वहाँ पर join करें लेकिन यह सारे career opportunity जो है वो उससे से में हो सकता है जब आप genuine करते हैं MAIR अगर आप genuine नहीं करते हैं MAIR में फिर आप यह सारे career opportunities को भूल जाएए क्यों कि अगर IR की बात है तो MAIR based है और इसलिए भी based है और सबसे ज़्यादा competition है क्योंकि यहाँ पर सिर्फ 50 seat और यह 50 seat सारा reserve category general category सभी को मिला के है आप समझ सकते हैं competition कितना ज़्यादा है तो preparation करने के लिए अगर आप चाहते हैं अगर आप serious candidate है आप चाहरे हैं कि यहां दो साल तीन साल में जो है अब join करना है international media और यह चीज जो मैं हम लोगों ने यहां पर discuss किया अभी तीन लड़किया लास्ट इयर जो है उनसे हम लोगों उन्होंने पहले ही जो है लास्ट यह उन लोगों ने मेर कंप्रेट किया था उन्होंने जो है UK में जाके जो जहां पर एनलिसिस पूरा होता है तो वह एक गॉल्डन ऑपोर्चुनिटी जो है आप हो सकते हैं कि प्रोवाइड किया जा रहा है और किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं इन सब के बारे में हम लोग सेप्रेक्टी डिसकस करेंगी जितने इंट्रेस्टेड होते है उनको हम लोग सारा लिंक प्रोवाइड करते हैं जो अपॉर्चुनिटी होते हैं जौब ऑपनिंस होते हैं उसके लिंक प्रोवाइड करते हैं तो उसमें भी हम लोग 100% गाइडेंस देते हैं लेकिन सब कुछ उसी समय क्लियर होगा जब आप जो है में आया जेन्यू से होता है तो इसके लिए आपको कॉल करना हूं दा नंबर 844-8878849 आप इस नंबर पर कॉल या मैसेज कीजिए क्लास के बारे में आपको सारे डेटेस दिया जाएगा और जो क्लासे अम लोग प्रोवाइड करते हैं थोड़ा साब से हाड़ वर्क कराए जाए क्योंकि जब आ अलावा भी आपको बहुत जादा कभी आपको चैंस समय नहीं मिलेगे क्यों क्योंकि यह वन टाइम अपॉर्टुनिटी अगर आप यह नहीं जोइन गरते हैं तो यह आपके लिए एक बहुत सारे विंडो ओपन कर देता है तो इस चीज को आपको ध्यान में रखना है फट चेक कर सकते हैं तो इसके लावा भी आपके पास कोई question है query है तो आप call या message कर सकते हैं अगर आप new है इस चैनल पर तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें और notification बेल भी दवा लें जो जाए जिसने भी important updates है वो सारा आपको मिलता रहे और वीडियो को पसंद आया तो प So, thank you and we wish you all the very best